आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
स्टूडेंट्स क्वेश्चन क्या गिवन हमें? The momentum of inertia of a metre scale. ये क्या है? मीटर स्केल, उसका moment of inertia में फाइंड करना है। Meter scale of mass 0.6 kg about an axis perpendicular to the scale and located at the 20 centimeter position on the scale in kg meter per second square. kg meter per second square. क्या गिवन है कि हमें एक, एक मीटर, वन मीटर की एक रोड, मीटर स्केल यानी मीटर रोड यानी क्या बोला है, मीटर स्केल यानी एक मीटर की एक रोड है। ओके, उसका हमें moment of inertia फाइंड करना है और मीटर स्केल है, मीटर स्केल गिवन है यानी, और उसमें क्या बोला है कि at the located at the 20 centimetre position on the scale, 20 centimetre position metre scale है। तो देखो ये, ये एक काउंटिंग जो अपना स्टार्टिंग पॉइंट एक इसी एंड से स्टार्ट होगी, तो यहाँ पे कोई एक twenty zero point two, twenty centimetre यानी जीरो पॉइंट टू मीटर पे एक पॉइंट है, उससे एक पास होने वाली एक्सिस है। इसके अबाउट हमें, इसके अराउंड हमें क्या फाइंड करना है, moment of inertia हमें फाइंड करना है। और मास कितना है, mass M equal to given हमें जीरो पॉइंट सिक्स के जी। तो देखो moment of inertia हमें किसी एक जो ये सिंपल एक रोड है, रोड एक मीटर स्केल को अपन एक रोड की तरह कंसीडर करेंगे। ओके, तो रोड का अपने को moment of inertia फाइंड कर, हमें देखो इस एक्सिस के परपे, इस एक्सिस के अराउंड हमें फाइंड करना है। तो देखो इसको अपन फाइंड करने का क्या तरीका होगा कि अपन क्या जानते हैं कि किसी भी रोड का, किसी रोड का उसके सेंटर के अराउंड अगर उसकी, उसका अगर मास कैपिटल एम है और उसकी जो टोटल लेंथ है वो कितनी, वो अगर आर है, वो अगर आर है तो टोटल लेंथ अगर आर है तो जो अपना moment of inertia क्या होता है, moment of inertia होता है M R square upon twelve. किसके सेंटर के अराउंड क्या होता है, M R square upon twelve. Okay, और अपन क्या जानते हैं कि अगर कोई जैसे कोई भी एक डिस्क वगैरह कुछ भी हो, उसका अगर सेंटर के अराउंड अगर कुछ, उसका अगर सेंटर के अराउंड अगर कोई भी moment of inertia की बात करें, सेंटर के अराउंड अगर moment of inertia I C है और सेंटर से किसी डिस्टेंस डी पे, किसी भी डिस्टेंस, किसी सेंटर से किसी डिस्टेंस डी पे अगर हमें moment of inertia फाइंड करना हो, जैसे इसको पॉइंट में ओ लूँ तो आई ओ इक्वल्स टू क्या होगा, I C plus M D square. ये फॉर्मूला हो जाता है किसी भी, अगर अपन 0.2 की जगह कहीं और पे भी फाइंड करें तो। तो देखो मीटर स्केल है, इसका सेंटर है, तो मीटर स्केल का सेंटर यानी यहाँ से 50 सेंटीमीटर डिस्टेंस होगी। कितनी होगी, 50 सेंटीमीटर। देखो मैं दूसरी तरफ दिखा देता हूँ कि ये मीटर स्केल है तो इसका सेंटर से, सेंटर की यहाँ से स्टार्टिंग से होगी 50 सेंटीमीटर डिस्टेंस। लेकिन ये जो अपना पॉइंट है ये क्या है, यहाँ से 0.2 मीटर की डिस्टेंस पे 20 सेंटीमीटर यानी 0.2। तो देखो ये जीरो पॉइंट, ये 50 सेंटीमीटर यानी 0.5 है टोटल और ये 0.2, तो ये डिस्टेंस कितनी आ गई, ये आ गई 0.3।
ज़ीरो पॉइंट थ्री यानी सेंटर से हमें ज़ीरो पॉइंट थ्री डिस्टेंस के ऊपर हमें अपने को क्या फाइंड करना, moment of inertia. ओके, तो देखो सेंटर ऑफ सेंटर का moment of inertia क्या होगा, M R square upon twelve, और इससे इतनी डिस्टेंस यानी जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर क्या आ जाएगा, M R square upon I C plus M into R R, यानी हमें ये क्या है, हमें डी, डी की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट थ्री, तो जीरो पॉइंट थ्री का स्क्वायर। ओके, तो अपने को basic फॉर्मूला अपने पास आ गया। ये क्या है, इसको अपन बोलते हैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम। याद कर लेना, किसी भी पॉइंट के अराउंड हमें moment of inertia फाइंड करना है, अगर पैरेलल एक्सिस थ्योरम यानी इस एक्सिस, ये एक्सिस है, इसके पैरेलल में कोई एक्सिस है तो, तो क्या होता है I C plus M D square. D क्या है, सेंटर और उस सेंटर के पैरेलल में जो एक्सिस है उस उन दोनों एक्सिस के बीच की डिस्टेंस। ओके, तो आई सी कितना है, M R square upon twelve, तो एम कितना है zero point six upon R square, R की वैल्यू, आर देखो वन मीटर की स्केल है तो ये हो गया वन का square upon twelve plus M into D square, तो एम की value zero point six into D, देखो डी कितना है जीरो पॉइंट थ्री, तो जीरो पॉइंट थ्री का स्क्वायर। ओके, तो ये कितना आ जाएगा, देखो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट कितना, जीरो पॉइंट जीरो फाइव, क्यों, क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन, तो zero point six upon twelve, तो इसको अपन लिख सकते हैं six upon twelve into zero point one, तो ये हो जाएगा जीरो, ये वन बाई टू यानी जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, zero point five into point one यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव, यानी zero point six upon twelve simply zero point zero five होता है। ओके, प्लस अब zero point six into zero point three का स्क्वायर जीरो पॉइंट जीरो नाइन, तो ये कितना हो जाएगा plus zero point zero five four और ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव, इनको जब ऐड करें तो ये आ जाएगा कितना one sorry zero point one zero four. Add करके दिखा दूँ फिर आपको, ये कितना जीरो पॉइंट जीरो फाइव और ये zero zero five four, zero point इधर है जीरो, तो फोर और फाइव फाइव वन टेन, तो वन हो गया, ये हो गया zero point one zero four. तो moment of inertia इस एक्सिस, ये जो एक्सिस है इसके अराउंड यानी जो सेंटर के पैरेलल में जीरो पॉइंट थ्री मीटर के ऊपर जीरो पॉइंट थ्री मीटर डिस्टेंस पे है, उसके अराउंड कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन जीरो फोर। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा अपना B option. Hope it's helpful for you. Thank you for coming Doubtnut.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।